Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi 888। Guys कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। तो डियर, अगर आप मेरे चैनल पर आए हैं तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like this video. Okay, so start करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखने की कोशिश करते हैं कि आपके पर्सन इस वक्त में क्या सोच रहे हैं। ये जो रीडिंग है ये जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी जोडियक साइंस के लिए भी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग को, देखने की कोशिश करते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज आपको लेकर क्या है। फोकस कीजिए गाइस अपने पर्सन की एनर्जीज पे, देखते हैं क्या निकल कर आता है। आपके पर्सन आपको कुछ बोलने से रोक रहे हैं, आप उनसे कुछ बोलना चाहते हो, वो बार-बार आपको रोक देते हैं, बार-बार आपको बोलने नहीं देते हैं, बार-बार आपसे कह देते हैं कि शांत हो जाओ, मुझे नहीं सुनना। आप उन्हें कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हो, आप उन्हें कुछ बताने की कोशिश कर रहे हो, आप उन्हें कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हो। यहाँ पर वो नज़र आता है कि जब भी आप बात करते हो उनसे, उनको बोलने की कोशिश करते हो तो आपको रोक देते हैं, वो आपसे बोल देते हैं कि मुझे नहीं सुनना, या फिर मुझसे अभी बात मत करो, या फिर मुझे इस टॉपिक पे बात नहीं करनी, या फिर मुझे ये टॉपिक ही पसंद नहीं है। ऐसा कुछ यहाँ मैसेज मिला। आज के दिन में किसी के साथ ये हो सकता है। मुझे लगता है आप अपने पर्सन से बहुत ज़्यादा शायद इन टॉपिक्स पे बात करते हैं, ठीक है, कमिटमेंट, शादी, या फिर ये कुछ लोगों के लिए ये मैसेज हो सकता है जो नए हैं चैनल पे, ठीक है, अ, या फिर अ, मतलब कुछ ऐसी मैसेज निकल कर आ रही कि आप अपने पर्सन से कमिटमेंट, शादी, इन टॉपिक्स पे बात करते हो, या फिर आपने रीडिंग्स देखी हैं तो आप इन पे स्पिरिचुअल कनेक्शन पे बात करते हो अपने पर्सन से, और वो कहीं ना कहीं उन सब चीज़ों को समझते नहीं है, ना ही जानते हैं, ना ही मानते हैं। तो कहीं ना कहीं जब आप इस पर्सन से ये सारी बातें बोल रहे हो, कह रहे हो, तो वो आपसे बोल रहे हैं कि मुझे इन सब टॉपिक्स पे बात नहीं करनी, मुझे इनसे, इनमें कोई बा-, इन सब बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है, मुझे इनसे दूर रखो। इस तरीके का मैसेज यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, जैसे वो आपसे कहने की कोशिश कर रहे हो कि मुझे अभी कोई इंटरेस्ट नहीं है, या फिर मुझे इन सब चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए इस तरीके की बातें मुझसे मत किया करो।
और इस बात पर आपका झगड़ा हो रहा है लगातार। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, आपके पर्सन एक क्वेश्चन कर रहे हैं खुद से कि आपको हो क्या गया है या फिर किस तरह की बातें आप करने लगे हैं, आप पहले ऐसी बातें नहीं करते थे, ठीक है, अब ये वाली बातें आप कहाँ से कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ें आपके पर्सन आपको लेकर सोच रहे हैं। ये कुछ लोग शायद नए आए हैं चैनल चैनल पे या फिर कहीं पर उन्होंने रीडिंग वगैरह देखा और अपने पर्सन को वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आपका जो समझाना है वो व्यर्थ ही जाएगा क्योंकि आपके पर्सन समझने वाले इंसान बिल्कुल नहीं है अगर आप उन्हें ये सारी चीज़ें समझाने जाएंगे तो, ठीक है, because वो बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल इंसान है और आप समझाने की कोशिश करेंगे तो आपको बेवकूफ़ और साबित कर देंगे। यहाँ पर यस, आप अपने पर्सन के साथ बहुत ज़्यादा मतलब उनको ये सारी चीज़ें, टॉरस की एनर्जी है, टॉरस यहाँ पर स्ट्रॉन्ग साइन निकल कर आया है। आप अपने पर्सन को बहुत ज़्यादा बोलने की कोशिश कर रहे हो, उन्हें बताने की कोशिश कर रहे हो, उन्हें मनाने की कोशिश कर रहे हो, उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हो। ना तो आपकी बातों में इंटरेस्टेड हैं, ना ही आपके समझाने में इंटरेस्टेड हैं, ना ही आपकी कुछ किसी भी बात में वो इंटरेस्टेड मुझे नज़र नहीं आ रहा। इनफैक्ट उनके मन में क्वेश्चंस और चल रहे हैं कि आपको क्या हो गया है, ठीक है। ओके, देखिए यहाँ पर जितने भी लोग स्पिरिचुअल जर्नी में हैं या फिर उनके साथ इस तरीके के एंजल नंबर्स देखना या इस तरीके की कुछ एक्सपीरियंसेस हुए हैं, स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस, ड्रीम्स वगैरह, तो मैं आपको एक चीज़ बताऊंगी कि ये आप नॉर्मल लोगों को ना बताएं, ठीक है, या फिर आप अपने ही जैसे लोगों को बताएं जो समझ सकें, या फिर आप नॉर्मल लोगों को तो बिल्कुल भी ना बताएं, या फिर ऐसे लोगों को जो इन सब चीज़ों में बिल्कुल ना मानता है, ना समझता है, ना जानता है, क्योंकि वो आपकी बातों को नहीं मानेंगे और उन्हें ऐसा लगेगा कि आपको कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो गई है या फिर आपका दिमागी संतुलन हिल गया है, या फिर कुछ भी वो आपके बारे में सोच सकते हैं, या फिर you know, तो इस तरीके की चीज़ें अगर आपके दिमाग में आती हैं, आपको दिखाई देती हैं, तो सबसे पहले आपको ये सारी चीज़ें या तो अपने जैसे इंसान के साथ डिस्कस करनी है, ठीक है, आप किसी काउंसलर की हेल्प ले सकते हैं, लेकिन आप उन लोगों को ये बातें ना बोले जो इन चीज़ों को नहीं समझते हैं। आठ नंबर बन के आ रहा है। यहाँ पर मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि मेरे व्यूअर्स के लिए मुझे ये मैसेज मिल रहा है गाइस कि आप लोग शायद इस वक्त में यहाँ पर कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो इस वक्त strong dark night of the soul से निकल रहे हैं और रीडिंग तक पहुँचे हैं। कुछ ये नए लोग हो सकते हैं जो dark night of the soul से निकल रहे हैं और रीडिंग तक पहुँचे हैं और उनको बहुत ही अलग-अलग तरीके के एक्सपीरियंसेस हो रहे हैं और जब वो ये सारी चीज़ें किसी को बता रहे हैं तो उनको गलत समझा जा रहा है, ऐसा यहाँ पर मैसेज मिल रहा है। इस वक्त में मुझे ऐसा भी नज़र आ रहा है कि आपको बहुत सारे कार्मिक ट्रिगर्स भी मिल रहे हैं एक के बाद एक, मतलब जो जो पुराने हैं इस चैनल पे या फिर जो हील हो चुके हैं बहुत हद तक, उनके लिए नहीं है ये मैसेज। ये मैसेज उनके लिए निकल कर आया है जो अभी नए आए हैं या फिर कुछ समय पहले ही उन्होंने देखना स्टार्ट किया, तीन चार महीने पाँच महीने पहले। उनको यहाँ पर सोल शॉक्स दिए जा रहे हैं या फिर उनको मतलब कुछ यहाँ पर आठ की एनर्जी है, उनको कार्मिक ट्रिगर्स बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं इस वक्त में। ये जो भी लोग हैं comment section में लिख सकते हैं।
मुझे यहाँ भी ऐसे भी नज़र आ रहा है कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो अपने पर्सन को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं और आपके पर्सन आपसे बहुत ही हद तक इरिटेट हो रहे हैं, ठीक है। आप ज़्यादा उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हो, उन्हें कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हो तो वो आपसे इरिटेट और हो रहे हैं, ऐसा यहाँ पर मैसेज है। यहाँ पर जितने भी लोग नए आए हैं जो रीडिंग को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तीन चार महीने पहले ही आए हैं, उनके लिए एक मैसेज है कि अपने पर्सन को समझाना या फिर उनको सुधारना या फिर उनको कन्विंस करना आप मत कीजिए, आपसे नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि वो आपकी बात को नहीं सुनेंगे। इनफैक्ट वो आपके बारे में गलत सोच और बना सकते हैं, ठीक है। तो आप उन्हें कन्विंस नहीं कर सकते इन सारी बातों को लेकर, ठीक है। उन्हें ये सारे एक्सपीरियंसेस खुद से होंगे तो ही वो कन्विंस होंगे, ओके। जो भी इंसान है जिसकी रीडिंग भी आप देख रहे हो, ये माँ बाप का बहुत बड़ा भक्त है, ठीक है। भक्ति ही करते हैं एक तरीके से ये पेरेंट्स की, मतलब जैसे आप भगवान की भक्ति करते हो, ये इंसान जो भी है ये अपने पेरेंट्स की भक्ति करते हैं बहुत ही ज़्यादा। यहाँ पर एम लेटर दिखाई दे रहा है गाइस। यहाँ पर एक मैसेज मिल रहा है कि आपकी लाइफ के अंदर आपको कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। कुछ लोग टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं और ये ना मुझे आपके पर्सन के लिए भी मैसेज मिल रहा है, लाइक आपके पर्सन को भी कुछ चीज़ें टारगेट करने की कोशिश कर रही हैं, कुछ नेगेटिविटी टारगेट करने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है कि आप दोनों ही मतलब इस वक्त में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से डील कर रहे हैं और दोनों को ही टारगेट किया जा रहा है। लेकिन ऐसा यहाँ पर है कि दोनों का रिस्पॉन्स करने का तरीका अलग-अलग है। आप अलग तरीके से रिस्पॉन्स कर रहे हो और आपके पर्सन बहुत ही ज़िद्दी और ज़िद्दी एनर्जी में है, बहुत ही गुस्से वाली एनर्जी में है। उन्हें जब भी नेगेटिविटी टारगेट कर रही है तो उनका गुस्सा बढ़ रहा है और ज़िद बढ़ रही है, ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है।
यहाँ पर ऐसा भी नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन का कोई राज है, कोई डर है जो उन्हें डर लग रहा है कि कहीं बाहर ना आ जाए, ऐसा भी यहाँ मैसेज है। आपके जो पर्सन है इनके राज, इनके डर आपको बहुत अच्छे से मालूम होंगे, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा डराती हैं। उनमें से कोई एक सीक्रेट है, कोई डर है जो आपके पर्सन को बहुत इस वक्त में डर लग रहा है कि कहीं बाहर ना आ जाए। इस चीज़ को लेकर ये बहुत ज़्यादा डरे हुए दिखाई देते हैं। आपके पर्सन यहाँ पर ऐसा चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में जिएं और खुश जिएं, ठीक है। उन्हें आपकी बातें सुनकर बहुत ही ज़्यादा अजीब सा लग रहा है और आ, कहीं ना कहीं वो खुद भी इन सारी चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं और मतलब उनके साथ इस तरीके के एक्सपीरियंसेस नहीं हो रहे हैं। उनके अंदर के भी जो डर हैं वो उनको काफ़ी ज़्यादा डरा रहे हैं, उनका बाहर आ जाना, उनके उनका बाहर ना निकल आना, ठीक है, या फिर कुछ इस तरीके के एक्सपीरियंसेस इस पर्सन को हो रहे हैं जहाँ पर इनके अंदर के जो डर वगैरह हैं वो इनको आकर ऊपर ऊपर की तरफ डरा रहे हैं। आ, उनका बाहर आना, राज खुलना, इस तरीके का मैसेजेस यहाँ पर मिल रहे हैं। आपको लेकर ये पर्सन ने अभी आपको फ्री कर रखा है बिकॉज इनकी जो स्थिति है वो ऐसी नहीं है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, और इन्होंने आपको टोटली फ्री कर रखा है इस वक्त में कि आप अपनी लाइफ में जैसे करना है वैसे कीजिए। आप इस पर्सन की तरफ जा रही हैं, इनको चीज़ें समझाने की कोशिश कर रही हैं, कर रहे हो, तो इनको कुछ समझ में आने वाला नहीं है, क्योंकि आपके समझाए से तो ये समझेंगे नहीं, क्योंकि इनके एक्सपीरियंसेस आपके एक्सपीरियंसेस से बहुत अलग हैं, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहा है। यहाँ पर आपके पर्सन आपको एक लेसन देने की कोशिश कर रहे हैं कि हर चीज़ पे हाँ बोलना बंद कर दो, ठीक है। यहाँ पर आपके पर्सन के द्वारा आपको एक स्ट्रॉन्ग लेसन दिया जा रहा है। जितनी भी न्यू अवेकनिंग्स हैं उनके लिए स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि अपने पर्सन को खुश करना या हर चीज़ में हाँ करना बंद कर दो, ऐसा यहाँ पर मैसेज है। और ये लेसन आपको खुद आपके पार्टनर दे रहे हैं। देखते हैं कार्ड्स आप लोग के लिए क्या बताते हैं।
देखिए यहाँ पर एक मैसेज मिल रहा है कि आप में से काफ़ी सारे लोग जो अपने पर्सन को बहुत ज़्यादा अत्यधिक मात्रा में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि आपके कनेक्शन में थर्ड पार्टी मैनिफेस्ट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि आपकी चीज़ें इस पर्सन को समझ में नहीं आ रही है और ये जगलिंग सिचुएशन में है, ठीक है। और मुझे लगता है कुछ लोगों के कनेक्शन में थर्ड पार्टी जैसा सीन बन भी गया है लाइक वहाँ पर, क्योंकि आपके जो पर्सन है एक तो इनके अंदर ईगो बहुत ज़्यादा है, दूसरा मुझे यहाँ पर ये नज़र आता है कि आप इस पर्सन को लगातार यहाँ से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हैं, इन्हें कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा डिस्टेंस नहीं दे रहे हैं, ठीक है। जब आप किसी इंसान को ज़रूरत से ज़्यादा समझाने की कोशिश करते हो ना, तो वो आ, समझता नहीं है, ठीक है, और वो आपसे एक डिस्टेंस और मेंटेन कर लेता है, क्योंकि आप किसी को सुधार नहीं सकते, ठीक है। अगर आप आ, मतलब कहीं पर ऐसी जगह पर हैं जहाँ पर आपको बोलना चाहिए, ठीक है, आपके बोलने से जिनको एक्सेप्ट करना होगा वो करेंगे, नहीं करना होगा नहीं करेंगे, वो एक डिफरेंट चीज़ है। लेकिन एक पर्टिकुलर इंसान के पीछे आप पड़े हुए हो, उनको बदलने की कोशिश कर रहे हो, उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हो, हम ये हैं हम वो हैं, उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इनफैक्ट उन्होंने आपको साइलेंट ट्रीटमेंट और दे दिया है यहाँ पे, ठीक है। मतलब जितना वो आपसे, जब आप उनसे ये बात करते हो तो वो और आपसे यहाँ पर दूर जाते हैं, जैसे दूरी सी बना लेते हैं या बात बातचीत बंद कर देते हैं, और उनका जो ध्यान है वो थर्ड पार्टी पर ज़्यादा चला जाता है या फिर किसी तीसरे इंसान पर ज़्यादा चला जाता है। उसका कारण ये है क्योंकि आप उन्हें सोचने पर मजबूर कर देते हो कि आप कैसे बिहेव कर रहे हो। आप अपनी ना जो भी जितने भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, चाहे पुराने हो चाहे नए नए हों, जो लोग भी हैं चैनल पर, आप कभी अपनी आ, अपनी गलतियों को नोटिस करना अपने कनेक्शन में, ठीक है। आपने ज़्यादातर समय अपने से ज़्यादा इस पर्सन पर दिया है कि नहीं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि हमने कनेक्शन में लॉयल्टी रखी, हमने कनेक्शन में कोई चीटिंग नहीं की और हमें ये मिला है, लेकिन यूनिवर्स आपको ये बोलता है कि आपकी गलतियाँ बहुत ज़्यादा हैं कनेक्शन में, आपको नज़र नहीं आई वो अलग बात है, ठीक है। आपने अपने आप को इस पर्सन को आपने इतना ज़्यादा समझाया या इतने ज़्यादा आपने इस पर्सन का ध्यान रखने की कोशिश की है कि आप अपने आप को इग्नोर करे कर गए और अपने आप को भूल गए। और ऐसा नहीं है कि आपने सारा कुछ जो कुछ भी किया है इस पर्सन के लिए वो अनकंडीशनली किया है, नो। आप इस पर्सन के लिए जो कुछ भी कर रहे थे वो इसलिए कर रहे थे क्योंकि आप करोगे इनके लिए तो ये करेंगे आपके लिए। आपने इस एक्सपेक्टेशन के साथ काम किया था, तो यहाँ पर आपकी दोनों ही चीज़ें कंप्लीट नहीं हुई, ना आप खुद ही को संभाल पाए और इस पर्सन से तो आपको कुछ मिला ही नहीं। तो यहाँ पर वही मैसेज निकल कर आ रहा है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा अगर इनको समझाने की कोशिश करेंगे तो ये थर्ड पार्टी में भी चले आएंगे और हो सकता है कुछ लोगों के कनेक्शन में थर्ड पार्टी आ भी गई हो। हालांकि वो जगल कर रहे हैं, हालांकि जगलिंग सिचुएशन है, ठीक है, वो जगल करते रहेंगे क्योंकि उन्हें क्लैरिटी नहीं मिल पा रही, क्योंकि क्लैरिटी इंसान को अपने खुद के कर्मों से, खुद के एक्सपीरियंस से मिलती है, ठीक है। आप किसी को क्लैरिटी नहीं दे सकते हैं, ठीक है। मतलब कोई ऐसा इंसान है जो जो क्लैरिटी में आना ही नहीं चाहता तो आप उसे क्लैरिटी नहीं दे सकते, ठीक है। तो उसको उसके खुद के एक्सपीरियंस ही हैं जो क्लैरिटी देते हैं। तो यहाँ पर ऐसा ही मैसेज निकल कर आ रहा है कि डियर आप इस पर्सन को थोड़ा सा फ्री छोड़ दें, ठीक है। फ्री छोड़ेंगे आप, जैसे ये पर्सन आपकी तरफ वापस आएंगे, ठीक है, वापस आएंगे और फिर से इनको ना मतलब थोड़ा सा टाइम लगेगा अभी यहाँ पर इस प्रोसेस में, मुझे यहाँ पर ऐसा मैसेज मिल रहा है क्योंकि आपकी तरफ आने के बाद भी जैसे इस पर्सन को कुछ डाउट्स डेफिनेटली रहेंगे, तो ये पर्सन फिर एक बार को आपसे दूरी बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। मैस्कुलिन्स यहाँ पर आपसे रनर चेजर में क्यों आते हैं या ऑन ऑफ सिचुएशन में क्यों आते हैं, क्योंकि उन्हें आपके साथ कनेक्टिविटी फील होती है तो वो आपकी तरफ आते हैं। लेकिन आपके साथ जो भी सारी चीज़ें हैं लाइक आपकी बातें या फिर आपका व्यक्तित्व या फिर खुद का व्यक्तित्व, खुद की बातें, तो उनको ना ये एक दिमाग से जब भी वो सोचने की कोशिश करते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि ये चीज़ें पॉसिबल नहीं हैं। और जैसे ही वो अपना दिमाग चलाते हैं उनका ऐसा लगता है कि उन्हें आपके पास नहीं होना चाहिए, उन्हें आपसे दूरी बना लेनी चाहिए और वो वापस चले जाते हैं। फिर उन्हें कुछ समय के बाद आपकी याद आती है, उन्हें आप आप समझ में आते हो धीरे धीरे करके, तो फिर आपकी तरफ वापस आते हैं। लेकिन फिर जैसे ही आपसे बातचीत होती है और आप दोनों एक दूसरे को you know दोबारा से कन्विंस करने की कोशिश करते हो, तो वहाँ फिर एक एक चीज़ कुछ ना कुछ डेफिनेटली आप दोनों के बीच में होता है जहाँ पर आपके पर्सन आपसे फिर से दूरी बनाते हैं। यहाँ पर ऐसा मैसेज आ रहा है कि आपको आपके पर्सन को let go करना पड़ेगा, ठीक है। आप अपने पर्सन को फ्री छोड़िए। इसीलिए यूनिवर्स श्री हरि अक्सर करके हर जगह पर ये बोलते हैं, जब भी बात लव की आती है, प्रेम शब्द की आती है, तो एक चीज़ बोलते हैं कि जो भी जिसको भी आप चाहते हैं उसको फ्री छोड़िए, उसको अपना एक्सपीरियंस खुद लेने दीजिए, ठीक है। अगर वो आपका है तो वो किसी और का नहीं हो पाएगा, ठीक है। वो कोशिश भी करेगा तो भी नहीं हो पाएगा, उसको वो सेटिस्फेक्शन नहीं आएगी, ठीक है। और वो घूम फिर के कहीं ना कहीं सब कुछ समझ समझ के अपना एक्सपीरियंस लेके बदल के वापस लौट कर आता है, ठीक है। लेकिन आप किसी को पकड़ नहीं सकते, आप किसी को ज़्यादा समझा नहीं सकते और आप किसी को ज़रूरत से ज़्यादा चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। दूसरों को चेंज करना, ओशो की एक बहुत अच्छी लाइन लाइन यहाँ पर याद आ रही है कि दूसरों को चेंज करना या दूसरों को परिवर्तित करना ज़बरदस्ती है, ठीक है। वो बोलते हैं कि ये ज़बरदस्ती है, खुद को बदलना या खुद को चेंज करना धर्म है, ठीक है। दूसरों को बदलना, वो तो दूसरों को बदलना या दूसरों के साथ ज़बरदस्ती करना पाप में काउंट करते थे, ठीक है। मतलब इसमें काउंट करते थे कि आप एक गलत काम कर रहे हैं, और वो कहते थे खुद को बदलना ही असली धर्म है, दूसरों को बदलना अधर्म है, क्योंकि आप नहीं बदल सकते उनको, आप सिर्फ उनको समझा सकते हैं, आप उनको राह दिखा सकते हैं, करना ना करना उनकी खुद की इच्छा पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर जो लोग भी ऐसी एनर्जी में हैं या फिर इस तरह की चीज़ें करने की कोशिश करें, आप ना करें, अदरवाइज आपका जो झुकाव है, आपके पर्सन का, सॉरी, आपके पर्सन का जो झुकाव है, ठीक है, यहाँ पर वो थर्ड पार्टी की तरफ ज़्यादा होगा या फिर उनकी तरफ वो ज़्यादा ध्यान देने लगेंगे, क्योंकि आप उन्हें समझ में आना बंद हो जाएंगे यहाँ पर, ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर से आपको ज़रूरत है कि आप अपने ऊपर कंट्रोल रखें और आप अपने जो भी आपके पार्टनर हैं उनका जो भी मैट्रिक्स बिहेवियर उसी के अकॉर्डिंग आप इस पर्सन के साथ डील करें। ऐसा आप लोगों के लिए गाइडेंस निकल कर आ रही है। यहाँ पर कुछ लोग हैं जो उनको बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश कर रहे हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, देखते हैं अल्फ़ाबेट्स क्या हैं आपके लिए। यहाँ पर लेटर्स है ओ डी एक्स वाई ई और नंबर्स हैं ज़ीरो वन टू फोर। आप लोग के लिए मैसेज लेते हैं।
आप इस पर्सन को कितना, आप इस पर्सन को देखने के लिए कितना भी ट्रैवल कर सकते हो या फिर करते हो, ठीक है। ये इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद है। When I am with you I can be myself, ये पर्सन कह रहे हैं जब भी आपके साथ होते हैं या खुद के साथ होते हैं। You give amazing hugs, आप इस पर्सन को अमेजिंग हग्स देते हो, ये इस पर्सन को बहुत पसंद है। You have taught me what love is all about, आपने इस पर्सन को बताया कि लव क्या है। And you are just such a nice person, so आपको पर्सन जो है वो आपको नाइस पर्सन बोल रहे हैं, ठीक है, नाइस पर्सन, ओके। आप लोग के लिए एंजल गाइडेंस क्या है वो भी देख लेते हैं। सरेंडर टू स्पिरिट, मैंने क्या बोला था, स्पिरिट्स का भी वही मैसेज आ रहा है कि स्पिरिट्स को सरेंडर करो। Once you have done everything you can to achieve a goal, turn the situation over to the divine, let spirit work its magic for you. आप करके थक चुके, आपसे नहीं हुआ, आप अपने पर्सन को समझा कर थक गए, आपसे नहीं हुआ, आपने सारी, आपने वो कहते हैं ना कि एड़ी चोटी का जोर लगा लिया, आपसे नहीं हुआ। अब स्पिरिट्स कह रही हैं कि आप हमें सरेंडर करो, ठीक है। एक बार आप हमें सरेंडर कर देंगे, आपकी जो भी सिचुएशन है उसमें मैजिक क्रिएट करने का काम स्पिरिट्स खुद करेंगी, ठीक है। उनका जो प्रोसेस है वो डिफरेंट तरीके से जाता है, आपके तरीके से बिल्कुल नहीं जाता है, इसलिए उनके प्रोसेस पर आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर मैसेज आ रहा है, तो आप comment section में लिख सकते हैं कि आप स्पिरिट को सरेंडर करने के लिए रेडी हैं या फिर आप स्पिरिट को सरेंडर कर रहे हैं, ठीक है। ये लिखिए comment section में एंड इस रीडिंग को डेफिनेटली क्लेम करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक दिस वीडियो और subscribe my channel. Thank you guys.